आप सभी से मेरा एक दिल से विनम्र निवेदन है। हमारी कोशिश है कि हमारे सभी बुजुर्गों, दादा दादी और वरिष्ठ नागरिकों को एक उच्च पेंशन मिले, जिससे उनका जीवन सुखमय और सम्मानजनक बने। इसके लिए हमें आप सभी का समर्थन और सहयोग बहुत ज़रूरी है। आपसे अनुरोध है कि हमारे चैनल को जितना हो सके उतना सब्सक्राइब करें। यह सिर्फ एक चैनल नहीं है, यह एक अभियान है, एक आंदोलन है जो हमारे बुजुर्गों की भलाई के लिए है। हर बार जब आप हमारे वीडियो को सब्सक्राइब करते हैं, एक छोटा सा कदम हमारे बुजुर्गों की मदद के लिए उठता है। सिर्फ सब्सक्राइब करने से काम नहीं चलेगा, हमें वीडियो को अधिक से अधिक शेयर भी करना होगा। जितना आप इस वीडियो को शेयर करेंगे, उतना ही अधिक लोग हमारे इस अभियान से जुड़ेंगे और हमारी आवाज़ सरकार तक पहुंचेगी। आपकी एक शेयर से एक बुजुर्ग की पेंशन में इजाफा हो सकता है। हम सब जानते हैं कि हमारे माता पिता और दादा दादी ने हमें कितनी मेहनत और प्यार से पाला है। आज वक्त है कि हम उनके लिए कुछ करें। जिस तरह से आप अपने बच्चों और परिवार के सदस्यों को प्यार और समर्थन देते हैं, उसी तरह से आप हमारे बुजुर्गों को भी प्यार और समर्थन दें। इस वीडियो को इतना वायरल करें कि सरकार को भी हमारे बुजुर्गों की पेंशन को बढ़ाने पर विचार करना पड़े। यह सिर्फ एक वीडियो नहीं, यह एक आवाज़ है, एक पुकार है उन सभी बुजुर्गों के लिए जो अपने जीवन के अंतिम पड़ाव में खुशहाल और सम्मानजनक जीवन जीना चाहते हैं। आइए मिलकर इस अभियान को सफल बनाएं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और अपने दोस्तों और परिवार के सदस्यों को भी ऐसा करने के लिए प्रेरित करें। आपका यह छोटा सा कदम हमारे बुजुर्गों के जीवन में बड़ी खुशियां ला सकता है। धन्यवाद। आपका समर्थन ही हमारी ताकत है। PF EPS 95 की बड़ी खुशखबरी, केंद्र सरकार ने पेंशन योजना में किया बड़ा बदलाव, पेंशन की गणना के नए नियम लागू। केंद्र सरकार ने 14 जून 2024 से कर्मचारी पेंशन योजना 1995 में नए कारकों के साथ महत्वपूर्ण बदलाव किए हैं। इन नए कारकों के तहत पेंशन की गणना की जाएगी, जिससे पेंशन भोगियों को अधिक लाभ मिलेगा। ये बदलाव पेंशन भोगियों की वित्तीय सुरक्षा को सुनिश्चित करने के उद्देश्य से किए गए हैं। केंद्रीय कर्मचारियों के लिए पेंशन की गणना के नए नियम लागू, जानिए क्या है बदलाव।
केंद्र सरकार ने कर्मचारी भविष्य निधि और विविध उपबंध अधिनियम 1952 के तहत कर्मचारी पेंशन योजना EPS 1995 में संशोधन करते हुए नए नियम लागू किए हैं। इन नियमों को 14 जून 2024 को अधिसूचित किया गया है और ये उसी दिन से प्रभावी हो गए हैं। पेंशन गणना के नए कारक। केंद्रीय सिविल सेवा पेंशन नियमावली 2021 के तहत पेंशन की गणना के लिए उपयोग किए जाने वाले कारकों में महत्वपूर्ण बदलाव किए गए हैं। कर्मचारी पेंशन योजना 1995 के टेबल बी में अब निम्नलिखित नए कारक जोड़े गए हैं। आयु कारक 35 से कम 14.2271, 36 से कम 15.36555, 37 से कम 16.59509, 38 से कम 17.92303, 39 से कम 19.35722, 40 से कम 20.90618, 41 से कम 22.57909, 42 से कम 24.38586। संशोधन का उद्देश्य। इस संशोधन का उद्देश्य पेंशन भोगियों को बेहतर पेंशन लाभ प्रदान करना है और यह सुनिश्चित करना है कि उनकी सेवानिवृत्ति के बाद की वित्तीय स्थिति अधिक सुदृढ़ हो। पेंशन की गणना में इन नए कारकों का उपयोग करके पेंशन की राशि में वृद्धि होने की संभावना है। लागू होने की तारीख। नए नियम 14 जून 2024 से लागू हो गए हैं। इससे पहले कर्मचारी पेंशन योजना 1995 को 16 नवंबर 1995 को अधिसूचित किया गया था और आखिरी बार 3 मई 2023 को संशोधित किया गया था। आधिकारिक अधिसूचना। सरकार की आधिकारिक अधिसूचना के अनुसार ये बदलाव पेंशन योजना को अधिक प्रभावी और लाभकारी बनाने के लिए किए गए हैं। पेंशन और पेंशन भोगी कल्याण विभाग ने इन संशोधनों को लागू करने के आदेश जारी किए हैं और सभी संबंधित विभागों को इसका पालन करने के निर्देश दिए गए हैं। EPS 95 pension, सबका साथ सबका विश्वास के दायरे में नहीं पेंशनर्स, 1000 में गुजारते रहिए जिंदगी। केंद्र सरकार की नीतियों पर पेंशनर्स सोशल मीडिया पर सवाल उठा रहे हैं। सूचनाजी न्यूज़, छत्तीसगढ़। कर्मचारी पेंशन योजना 1995, एम्प्लॉय pension स्कीम 1995। यह शब्द इस वक्त सुर्खियों में है। न्यूनतम पेंशन 1000 रुपये से बढ़ाकर 7,500 रुपये करने की आवाज़ बुलंद की जा रही है। कर्नाटक के बेंगलुरु के रहने वाले पेंशनर सत्यनारायण हेगड़े ने सरकार पर तंज कसते हुए भड़ास निकाली।
लिखा प्रधानमंत्री मोदी, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के दो बार के वादे के बावजूद उन्होंने और उनके श्रम एवं रोजगार मंत्री minister of labour and employment ने जानबूझकर उन असहाय और गरीब पेंशन भोगियों को नज़रअंदाज किया। पेंशनर्स प्रसिद्ध नारे सबका साथ सबका विश्वास के दायरे में नहीं आते। हेगड़े ने लिखा, प्रधानमंत्री मोदी के लिए पेंशन भोगी पेंशनर्स बोझ हैं और उन्हें तीसरे दर्जे के नागरिक के रूप में देखा जाता है और वे पाकिस्तान और अफगानिस्तान के लोगों से भी बदतर हैं, जिन्हें टनों गेहूं भेजा गया था, जबकि हमारे पेंशन भोगी अपनी सेवा के दौरान कड़ी मेहनत से अर्जित योगदान और अपर्याप्त चिकित्सा उपचार के बावजूद पर्याप्त उचित पेंशन के बिना मर रहे हैं। मोदी ने अपने किले को सुरक्षित रखने के लिए बहुत से पेंशन भोगी अपने साथ हुए अन्याय के लिए मोदी को कोसते हुए अंतिम सांस ले रहे हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने अपने किले को सुरक्षित रखने के लिए करदाता पेंशन भोगियों की कीमत पर सांसदों विधायकों को कई तरह की पेंशन सहित सभी तरह की सुविधाएं दी। नेताओं के हाथों में मोहरे के रूप में पेंशनर्स। भारत में लोकतंत्र केवल उन लोगों के लिए है, नेताओं, उन नेताओं के लिए जिनके पास एक तरह के अधिकार हैं और उन लोगों के लिए नहीं जिन्हें राजनीतिक नेताओं के हाथों में मोहरे के रूप में इस्तेमाल किया जा रहा है, जो केवल आपातकाल के लायक हैं। जब सभी आम लोग सुरक्षित थे। आने वाले दिनों में हम इस मोदी सरकार के लिए बहुत सी नकारात्मक चीजें देखेंगे। EPS में बड़ा बदलाव, अब नए आधार पर होगी पेंशन की गणना। केंद्रीय सिविल सेवा पेंशन नियमावली 2021 के तहत पेंशन योजना में संशोधन करते हुए नए कारक लागू किए गए हैं, जो सेवा के महीनों के आधार पर पेंशन की गणना करेंगे। यह संशोधन 14 जून 2024 से लागू हो गया है और इसका उद्देश्य पेंशन भोगियों को अधिक लाभ प्रदान करना है। पेंशन और पेंशन भोगी कल्याण विभाग ने किया अधिसूचित, जानिए नए नियम। 14 जून 2024 को केंद्रीय सिविल सेवा पेंशन नियमावली 2021 के तहत कर्मचारी पेंशन योजना 1995 में बड़े बदलाव किए गए हैं। नए संशोधन के तहत पेंशन की गणना के लिए नए कारक निर्धारित किए गए हैं, जो कर्मचारियों की सेवा अवधि के अनुसार लागू होंगे। संशोधन का उद्देश्य। इस संशोधन का मुख्य उद्देश्य पेंशन भोगियों को अधिक लाभ प्रदान करना और उनकी वित्तीय सुरक्षा को बढ़ाना है। नए नियमों के अनुसार अब कर्मचारियों की सेवा के महीनों के अनुसार पेंशन की राशि निर्धारित की जाएगी। टेबल डी में बदलाव।
कर्मचारी पेंशन योजना 1995 के टेबल डी में नए कारकों को शामिल किया गया है। ये कारक कर्मचारियों की सेवा के महीनों के आधार पर पेंशन की गणना करेंगे। सेवा के महीने मजदूरी का अनुपात 10.08, 20.17, 30.25, 40.33, 50.42, 60.51, 70.60, 80.68, 90.77, 100.85, 110.94, 121.02, 131.10, 141.18, 151.26, 161.34, 171.42, 181.51, 191.59, 201.67, 211.75, 221.83, 231.91, 241.99, 252.07, 262.16, 272.24, 282.32, 292.40, 302.49, 312.57, 322.65, 332.73, 342.82, 352.90, 362.98, 373.06, 383.15, 393.23, 403.32। महत्वपूर्ण बिंदु। पेंशन की गणना अब सेवा के महीनों के अनुसार नए कारकों के आधार पर की जाएगी। 14 जून 2024 से ये नए नियम लागू हो गए हैं। इस संशोधन का उद्देश्य पेंशन भोगियों को बेहतर पेंशन लाभ प्रदान करना है। EPS 95 higher pension, EPFO ने लौटाया है 30 से 35 लाख, मत कीजिए खर्च। आ रही ताजा खबर, निधि आपके निकट 2.0 कैंप, निधि आपके निकट 2.0 camp. Bhilai steel plant, Bhilai steel plant के श्रमिक नेता पहुंचे। हायर पेंशन का मामला हल न होने पर पूछे गए सवाल। EPFO अधिकारियों ने केंद्रीय मामला बताया। Azmat Ali, Bhilai. EPS 95 higher pension, EPS 95 higher pension को लेकर बड़ी खबर आ रही है। उच्च पेंशन की राह में आ रही अड़चन को दूर करने की दिशा में सकारात्मक प्रयास होने की बात कही जा रही है। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन की ओर से संकेत दिया गया है कि सरकार गठित हो चुकी है। श्रम मंत्रालय उच्च पेंशन को लेकर कोई न कोई ठोस फैसला लेगा। जिसका पैसा वापस किया जा चुका है, कुछ माह में ही मामला हल होने की उम्मीद है। निधि आपके निकट 2.0 कैंप, निधि आपके निकट 2.0 कैंप में भिलाई स्टील प्लांट के श्रमिक नेता पहुंचे। बीएसपी की पूर्व मान्यता प्राप्त यूनियन सीटू के महासचिव जेपी त्रिवेदी और पूर्व कर्मचारी संघ के अध्यक्ष शांत कुमार ने EPFO के अधिकारियों से सवाल जवाब किया। कैंप के प्रभारी जय मोहन की ओर से आधिकारिक रूप से कुछ भी बोलने से इनकार कर दिया गया, लेकिन ऐसा शब्द बोला गया कि श्रमिक नेताओं की उम्मीदें जग गई। सीटू नेता ने EPS 95 higher pension पर किया यह दावा। सूचनाजी.com को जेपी त्रिवेदी ने बताया कि पीएफ ट्रस्ट की वजह से EPFO ने EPS 95 higher pension, EPS 95 higher pension के लिए जमा पैसा तक लौटा दिया है, लेकिन अब संकेत दिया जा रहा है कि 2-4 माह के भीतर मामला हल होने जा रहा है। इसलिए जिन लोगों को 35 लाख रुपए तक EPFO की ओर से वापस भेजा गया था, उसे खर्च न करें। सब कुछ सही रहा तो यही पैसा आपका जमा करना पड़ सकता है। उच्च पेंशन के लिए यह राशि जमा होने के बाद EPFO ओर से हायर पेंशन आपके खाते में आएगी। Steel authority of India limited के पीएफ ट्रस्ट का विवाद। Steel authority of India limited, Steel authority of India limited के पीएफ ट्रस्ट के अंशदान को लेकर EPFO ने सवाल उठाया है। नियम विरुद्ध अंशदान की वजह से EPFO ने कर्मचारियों अधिकारियों की ओर से जमा पैसा तक वापस कर दिया है। लोकसभा चुनाव की वजह से पूरा मामला पाइपलाइन में चला गया था। अब नई सरकार गठित हो चुकी है, इसलिए पूरी उम्मीद है कि मामला हल हो जाएगा। इसलिए बोल रहे पैसा खर्च मत कीजिएगा।
देश के कई PSU के साथ इसी तरह का केस है। इसलिए दावा किया जा रहा है कि सरकार कुछ न कुछ राहत सेल कार्मिकों को देगी। अब देखना यह है कि यह राहत कब मिलेगी। इसलिए पैसा खर्च मत कीजिएगा, अन्यथा अचानक पैसे का इंतजाम करने में आपको कठिनाइयों का सामना करना पड़ जाएगा।